Hey guys, welcome back to my channel. मैं हूं ऐश्वर्या और आज आपके साथ मैं शेयर कर रही हूं मेरा naykaa haul. बहुत एक्साइटेड हूँ क्योंकि मैंने naykaa से बहुत टाइम बाद में परचेसिंग करी और बहुत सारा skin care और hair care ख़रीदा है मैंने यहाँ से, और बहुत सारे न्यू लॉन्चेस भी मैंने यहाँ से इस बार ट्राई करे हैं क्योंकि काफ़ी सारे ब्रांड्स में न्यू लॉन्चेस हुए हैं। तो मैंने यहाँ से loreal में कुछ ख़रीदा है, mamaearth में कुछ ख़रीदा है, naykaa का खुद में कुछ, naykaa का जो खुद का ब्रांड है उसमें भी मैंने कुछ परचेसिंग करी है और बहुत सारी चीज़ें खरीदी है। तो चलिए, अगर आप भी देखना चाहते हैं कि मैंने क्या क्या वहाँ से परचेस किया है तो चलिए जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। तो और इसके पहले आपको कर लेना है मेरे चैनल को सब्सक्राइब, साथ में कीजिएगा बेल आइकन को प्रेस ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहे मेरे आने वाले वीडियोस के लिए। और वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Now let's get started. तो फर्स्ट जो मैंने परचेस किया है वो किया है ये loreal का माइक्रो क्रिस्टल माइक्रो एसेंस, और ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। इसका मैंने सबसे छोटा वाला मिनी वर्जन ही परचेस किया है क्योंकि मैं ट्राई करना चाहती थी। ये तीन साइज़ में आपको मिल जाता है और ये इस तरीके का है कुछ प्रोडक्ट। और इसे ऑलरेडी मैं यूज़ करना स्टार्ट कर दिया मैंने, बल्कि एक्चुअली मैं इतना यूज़ कर भी चुकी हूँ क्योंकि जो मैं हॉल आप लोग के साथ में शेयर कर रही हूँ ये एक्चुअली मैंने दो बार कुछ परचेज़ किया था और आ, हाँ दो बार की मेरी परचेसिंग है, उनको मैं कंबाइन करके आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। और इस तरीके का है ये कुछ प्रोडक्ट। ये सिल्वर कैप आपको मिलता है इसके ऊपर और इसे मैं यूज़ करना मैंने ऑलरेडी स्टार्ट कर दिया है। मैं इसका बहुत जल्द आप लोगों के साथ में एक रिव्यू शेयर करने वाली हूँ क्योंकि मैंने देखा काफ़ी ज़्यादा इसके ऊपर बहुत सारे वीडियोस बने, तो बहुत सारे स्पॉन्सर्ड वीडियो भी थे और बहुत ज़्यादा ट्रेंडी है इन दिनों में ये। तो ये मैंने फर्स्ट परचेज़ किया। सेकंड अगेन मैंने ये loreal का मास्क है, ये डिटॉक्सीफाई मास्क है, ये है क्ले मास्क है, एक जैपनीज एक्टिव चारकोल मास्क है। बेसिकली ये प्योर क्ले मास्क है और इसकी ना पैकेजिंग बहुत ज़्यादा सुंदर लगी मुझे। इसका जो एक कलर वगैरह है ना ये बहुत ज़्यादा सुंदर लगा मुझे। इसके बारे में भी अगेन मैंने काफ़ी ज़्यादा सुना था, बहुत सारे बड़े बड़े क्रिएटर्स हैं उनसे इसके बारे में काफ़ी तारीफ़ सुनी थी कि ये बहुत ज़्यादा हाई एंड ब्रांड्स के जैसा मास्क है। तो मुझे ना चाहिए भी था, मुझे एक मतलब ये चारकोल मास्क की मुझे ज़रूरत भी थी, तो मैंने ये परचेज़ किया है। नेक्स्ट मैंने किए हैं परचेस ये naykaa के new launches face wash. Actually मैं इसको ट्राई भी कर चुकी हूँ, काफ़ी यूज़ हो चुका है, ये ख़त्म होने में है ऑलमोस्ट इसमें से एक फेस वॉश तो।
और ये तीन वेरिएंट में इन्होंने लॉन्च किए थे, जिसमें से मैंने ये दो पिक करे हैं। और कुछ दिन पहले एक्चुअली मैं इन दोनों का रिव्यू भी ऑलरेडी आप लोग के साथ में शेयर कर चुकी हूँ। इनकेस अगर आपने नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं आपको आई बटन पे दे दूंगी, आप उसे ज़रूर चेक कीजिएगा। तो ये मैंने परचेस किया है नेक्स्ट। इसके बाद मैंने परचेस किया था ये kay beauty की तरफ से है, ये kay beauty का काजल है। इसमें एक तरफ आपको काजल मिल जाता है और इसे भी मैं यूज़ कर चुकी हूँ। एक्चुअली अभी मैंने इसी को ही वेयर किया हुआ है। और एक साइड आपको ये स्मजर मिलता है। kay beauty कटरीना कैफ का ब्रांड है भाई, तो मतलब ऐसा लगा कि लेना तो बनता है ना, तो ये मैंने पिक किया है वहाँ से ये काजल। नेक्स्ट मैंने लिया है mamaearth का न्यू लॉन्च मिसेलर वाटर और ये एक फोमिंग वाटर है, फोमिंग मेकअप रिमूवर है और ये mamaearth की तरफ से है और ये इनका न्यू लॉन्च है। अभी कुछ टाइम पहले इन्होंने इसे लॉन्च किया है। तो मैंने, मुझे ना एक्चुअली चाहिए भी था यार मेकअप रिमूवर, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं इसे ट्राई करके देखूं और इसका भी रिव्यू मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ। या हो सकता है जब मैं ये वीडियो आपके सामने आए तो ऑलरेडी इसका रिव्यू मैं अपलोड कर चुक, चुकी हूँ, तो <laughs> उसका अगर मैंने कर दिया होगा ये वीडियो शूट तो आपको आई, आई बटन पे उसका लिंक मिल जाएगा या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप ज़रूर चेक कीजिएगा। एक चीज़ और बीच में ही रोकती हूँ इस वीडियो को, मैं मतलब हमेशा भूल जाती हूँ। अगर आप मुझे Instagram पे फॉलो करना चाहते हैं तो उसका हैंडल आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और स्क्रीन पे दोनों में ही मैं मेंशन कर दूंगी। तो प्लीज़ अगर आप Instagram पे हैं और आप Instagram पे मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो आप प्लीज़ मुझे वहाँ फॉलो कर सकते हैं। नेक्स्ट मैंने अगेन mamaearth के न्यू लॉन्चेस में से लिया है, ये लिया है मैंने एक हेयर ऑयल है। ये ये mamaearth का न्यू हेयर ऑयल है, Bhring Amla hair oil with bhringraj and amla. और ये कार्डबोर्ड पैकेजिंग में था, बट जैसे कि मैंने कहा मैं इसे यूज़ करना स्टार्ट कर दिया है तो मैंने इसलिए वो कार्डबोर्ड पैकेजिंग तो पता नहीं किधर है। तो ये इस तरीके का है हेयर ऑयल। ये है for intense hair treatment, hundred percent natural है, डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड है और ये फॉर ऑल हेयर टाइप्स के लिए है। mamaearth के वैसे भी जो प्रोडक्ट्स होते हैं वो काफ़ी नेचुरल होते हैं और इनका मुझे कॉन्सेप्ट भी काफ़ी अच्छा लगता है। ये अपने प्लास्टिक के लिए कहते हैं आप फेंको मत, आप इसका रिसाइकिल करो, क्योंकि इसकी प्लास्टिक की क्वालिटी ऐसी होती है कि आप इसे रिसाइकिल कर सकते हैं। और ये जो हेयर ऑयल है ये क्लेम करता है कि ये आपकी हेयर ग्रोथ को प्रमोट करेगा, ग्रे से आपके बालों को प्रिवेंट करेगा और फॉलिकल्स हैं जो आपकी हेयर फॉलिकल्स है उनको स्ट्रेंथन करेगा। तो मैं, मैंने इसलिए इसे परचेज़ किया है क्योंकि ना अभी बहुत ज़्यादा हेयर फॉल वगैरह हो रहा था, मेरे बालों मतलब इतने अच्छे नहीं थे। और ये न्यू लॉन्च है इनका तो मैं ज़रूर इसको ट्राई करना चाहती थी। तो ये परचेज़ किया नेक्स्ट मैंने। इसके बाद इसके बाद अगेन मैंने mamaearth का ही ये न्यू लॉन्च शैम्पू है भृंग एंड आंवला और भृंग एंड आंवला शैम्पू है ये, जिसका मैं, जिसका तेल था ये हेयर ऑयल था, उसी का ये भृंग एंड आंवला शैम्पू है तो ये भी मैंने परचेज किया है। और ये भी फॉर इंटेंस हेयर ट्रीटमेंट है। ये भी आपकी हेयर ग्रोथ को प्रमोट करेगा, डेंड्रफ को ट्रीट करेगा, ड्राई स्कैल्प को ट्रीट करेगा और ये बना है मेड विथ नेचुरल इंग्रेडिएंट्स के साथ में। तो नेक्स्ट ये मैंने परचेस किया है mamaearth के न्यू लॉन्च में से। इसके बाद mamaearth पे ना कुछ जब मैंने इसे परचेस किया था तो mamaearth पे कुछ ऑफर्स वगैरह थे, दो के साथ में कुछ आपको एक प्रोडक्ट वगैरह फ्री मिलने वाला था, तो मैंने ये लिया है। ये है आ, मतलब मैंने नहीं लिया, ये मुझे फ्री मिला है। ये है oil free oil free face moisturiser with apple cider vinegar for eye for acne prone skin के लिए। तो ये मैंने लिया है। ये नॉन कॉमेडोजेनिक है और पैराबेन सिलिकॉन फ्री है। तो ये मुझे रिसीव हुआ है 25 ग्राम का प्रोडक्ट और ये भी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, तो मैं सोचूं कि ज़रूर इसके ऊपर मुझे वीडियो बनाना चाहिए। मैं इसका ज़रूर मैं आपके साथ रिव्यू शेयर करूंगी, क्योंकि भाई एक्ने प्रोन स्किन वालों के लिए है तो मेरा तो रिव्यू करना बनता है ना, क्योंकि मुझे भी एक्ने होते हैं <laughs> तो पता लगना है, लगाना पड़ेगा कि किस तरीके का वर्क करता है ये। तो ये चीज़ तो मुझे जो भी मेरी mamaearth की परचेसिंग थी उसके साथ फ्री मिला था ये मुझे। That's all in this video guys. I hope आपने आज का वीडियो एंजॉय किया होगा, आपको अच्छा लगा होगा कुछ न्यू न्यू प्रोडक्ट्स को देख के। और मैं कहना चाहूँगी कि अगर आप भी कुछ प्रोडक्ट्स को लेके आपकी कोई डिमांड हो, आप चाहते हो कि मैं कोई प्रोडक्ट का रिव्यू आप लोग के साथ में शेयर करूं, तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, मुझे अच्छा लगेगा आप लोग की डिमांड को पूरा करते हुए। और चलिए अब मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए, घर में ही रहिए, ज़्यादा इधर उधर जाने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए, और मेरे वीडियो को एंजॉय करते रहिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।